Hello guys, कैसे हो सब लोग, तो guys, आज मेरे पास आया है iZTai की तरफ से iZTai Go 1, जो की एक 3XS smartphone gimbal है और इसका price है जिर्फ 7000 रुपे, तो चलो इसका unboxing करते हो और देता हूं मैं आपको एक honest review क्या आपको 7000 रुपे इस पर invest करना चाहिए, कि नहीं, लेकिन उसने बहले guys, अगर आप प्रीमियम लगता है box को देखने में ही और side से भी, box के अंदर आपको देखने के लिए मिल जाता है एक user manual उसके बाद आपको gimbal तो देखने के लिए मिलेगा और उसके साथ आता है एक gimbal stand जिसे आप कहीं पर भी रख सकते अपने gimbal को और एक type C charger भी मिल जाता है, gimbal को जो आप हा इस बेटन से आप zoom in and zoom out कर सकते हो और यह dial object को focus करने में काम आता है इतना ही नहीं अगर फोन की charge खतम हो जाता है तो इस gimbal पर आपको charging pad भी देखने के लिए मिलता है और आपको एक fill light भी देखने के लिए मिलता है जो कि इस price range में मिलना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है अभ आपको रेजल कुछ ऐसा देखने के लिए मिल रहा है और यहाँ पर मैंने कावी तेज़ चला तो comment में आप मुझे बताओ कौन सा क्लिप सबसे ज्यादा stable लग रहा है बेसिकली यह रिट्यू गो गिंबल है आप बस एपन को यहाँ पर मांट करो और आप लोग इसे यूज करना start कर सकते हो लेकिन इसका एक आप आता है जो कि आपको प्लेश्ट अपस्तुर में मिल जाएगा उसे डाउनलोड करने के लिए उस पर QR कोड आता है उस QR कोड़ कर लेना तो एप आ जाएगा आप को डाउनलोड कर लेना और इस एप में आपको धेड़ सारे फीचर यूज़े में आध्याद यूज़ कर सेकते हो और काफी ब़िया क्वालईटी की वीडियोस को निकाल सेकते हो मैं काफी इस गिमबल को यूज़ कर रहा हो और परसनली यह गिमबल मुझे काफी ज्शाय लगा इस सेग्मेंट पे यह जितनी फीचर्ण को फिचे प्रोवेड कर कर लेना तागे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोग को बहुत जल्दी पहुंच जाए और साथ में अपनी दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर देना तो वाइस मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक लिए जय हींत बंदे मातरम